अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग? This is Prof Muhammad Afzal. आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। गाइस, जो पहली दफ़ा देख रहे हैं वेल उनको वो सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन प्रेस कर दें, ऑल नोटिफिकेशंस पे क्लिक कर दें ताकि इससे आने वा, आगे आने वाली सारी वीडियोस आपको मिलती चली जाएँ। मैं जल्दी जल्दी बात कर रहा हूँ क्योंकि आपके पास टाइम कम है, इसलिए जल्दी जल्दी सारी इन्फॉर्मेशन आपको कन्वे हो जाए। तो guys, without wasting our time हम अपने कंटेंट की तरफ चलते हैं। गाइज़, सबसे पहली बात, आज का जो ये जो वीडियो है इसमें फ़ॉन्ट बहुत छोटा है, मेरे हाथ कहीं से ये गैस लगा है जी कामयाबी का तावीज़, और मैंने एक दो फ़िज़िक्स के प्रोफेसर से कंसल्ट भी किया है तो उन्होंने इसको रेकमेंड किया है। कोई मोहम्मद कदीर रफ़ीक साहब हैं, तो ये क्रेडिट भी उनको ही जाता है। मैं तो सिर्फ उनका मैसेज आप तक पहुंचाऊंगा बिकॉज़ मेरा सब्जेक्ट केमिस्ट्री है। तो स्टूडेंट्स अभी देख लें ये वीडियो में इसमें फ़ॉन्ट बहुत छोटा छोटा है, तो जो है शायद आपकी जो है ना स्क्रीन पे ये अच्छा डिस्प्ले ना हो, लेकिन मैं इसकी इसको हाई रेजोल्यूशन पे रिकॉर्ड कर रहा हूँ। आप ये वीडियो देखने से पहले यूट्यूब की सेटिंग्स में जाएं, सेटिंग्स में जाके वीडियो क्वालिटी जो है सबसे अच्छी कर लें, फिर आपको इसको ये सारा कुछ क्लियरली नज़र आएगा। तो गाइज़ चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। सबसे पहले ये कुछ एम सी क्यूज़ हैं मेरे पास, ये आप इन एम सी क्यूज़ को देख सकते हैं। ये एम सी क्यूज़ को बस देख लें, सॉल्व आंसर इसके हैं, आप देख लें। एम सी क्यूज़ सारी ये मैं आपके डिस्प्ले पे ले आता हूँ, आप इनको देख लें अच्छी तरह से। ये सारे एम सी क्यूज़ हैं। तो 17 मार्क्स का जो है वो पेपर होता है, तो ये एम सी क्यूज़ जो हैं ये आपके सामने आ गए। ये पहली फ़ोटो है, एम सी क्यूज़ की काफ़ी सारी फ़ोटोज़ हैं जो आपके काम आएंगी, देख लें। तो लेकिन पहले सब्जेक्टिव की तरफ जाएं, इसके बाद सब्जेक्टिव आने वाला है, इनको बस आप एक एक दफ़ा देख लें, सब्जेक्टिव की तरफ जाएं, सब्जेक्टिव का गेस अच्छी तरह से करें। अगर टाइम मिले तो आप इन एम सी क्यूज़ को भी सॉल्व कर लीजिएगा। मीन वाइल आप स्क्रीनशॉट्स लेकर इनके रख लें, टाइम मिला तो इनको ज़रूर देख लीजिएगा। ये काफ़ी सारी फ़ोटोज़ हैं, मैं सारी की सारी फ़ोटोज़ एक दफ़ा आपके सामने ले आता हूँ। तो ये देख लें गाइज़, ये एम सी क्यूज़ हैं, ये एम सी क्यूज़ हैं, इससे आगे देख लें, ये इससे आगे ये एम सी क्यूज़ हैं। इनके स्क्रीनशॉट्स लेते चले जाएं आप लोग। तो यहाँ पर देख लें, जिनके पास मेरा व्हाट्सएप है वो मुझे व्हाट्सएप करके वैसे भी ये फ़ोटोज़ मंगवा सकते हैं, मैं उनको वैसे भी सेंड कर दूंगा ताकि उनके काम आ जाएं ये चीज़ें, उनको वो प्रिंट आउट करके देख सकें। तो अब फ़र्स्ट टाइम जिनका है उनके पास तो कम टाइम रह गया, लेकिन जिन स्टूडेंट्स का सेकंड टाइम है उनके पास टाइम होगा, वो इनको देख सकते हैं। तो I am sorry guys, guess upload करने में मुझे थोड़ा टाइम लग गया क्योंकि मुझे कोई रिलायबल गेस मिल नहीं रहा था। तो फिर मेरे कॉलेज में सारे फ़िज़िक्स के प्रोफेसर से मैंने कंसल्ट किया, तो उसकी कंसल्टेशन से ये गेस आपके पास आ रहा है। तो गाइस ये बस एम सी क्यूज़ हैं सारे, ये आप देखते चले जाएं। लेकिन ये एम सी क्यूज़ मैं आप तक इसलिए भी पहुंचा रहा हूं कि कल कोई ई कैट और एम डी कैट में आपके काम आएंगे।
ये आप देखते चले जाएं, इनके स्क्रीनशॉट्स बनाते चले जाएं ताकि आपको इनका फ़ायदा हो जाए फाइनली। तो ये है guys, yes here it is, यहाँ देख लें, ये देख लें। अब इससे अगली फ़ोटो पे चलते हैं। ये थोड़े ही रह गए गाइस। इनफैक्ट मैं चाहता हूँ कि आपको मिल जाए। हाँ, अगर आप MCQs में इंटरेस्टेड नहीं हैं तो ये वीडियो का थोड़ा सा पोर्शन आप जो है स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन स्क्रीनशॉट्स ज़रूर बना लें वीडियो को पॉज कर करके, आपका फ़ायदा फिर भी हो जाएगा। ये MCQs आप तक पहुंच जाएंगे सारे के सारे। और आपको FSc के साथ साथ आपने FSc के पेपर देते ही फटाफट इंजीनियरिंग वालों ने तो ई कैट में लग जाना, क्योंकि उनका ई कैट के लिए टाइम बहुत थोड़ा मिला है, तो उनके लिए फ़ायदा हो जाएगा। बाकी MDCAT वालों के पास थोड़ा सा टाइम ज़्यादा है, वो रिलैक्स होकर भी ये कर सकते हैं। तो गाइज़ ये मैंने मैं फिर बता दूं कि ये जो सारी वीडियो है इसमें फ़ॉन्ट छोटा छोटा है, वर्ड्स बड़े छोटे लिखे हुए हैं, तो इनको देखने के लिए आपने जो वीडियो क्वालिटी है हाई रेजोल्यूशन पे रखनी है। मैं इसको सेवन सेवन ट्वेंटी या टेन एटी की रेजोल्यूशन पे रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो गाइज़ आपने भी इसको उसी रेजोल्यूशन पे देखना है, अदरवाइज़ ये आपके मोबाइल के डिस्प्ले पे बड़ी डिम आएगी। तो गाइज़ यहाँ से आपकी मतलब की बातें शुरू हो जाती हैं। ये देखें, ये शॉर्ट क्वेश्चंस का पोर्शन शुरू हो जाता है। तो अब ये शॉर्ट क्वेश्चंस का पोर्शन भी आपके सामने है, आप इनके भी स्क्रीनशॉट्स ले सकते हैं। ये देख लें, इनके भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अच्छी रेजोल्यूशन पे मैं ये रिकॉर्ड कर रहा हूँ। मैं थोड़ा इसको जूम इन जूम आउट भी कर देता हूँ ताकि आपके डिस्प्ले पे ये सही तरह से आप इनको देख सकें। ये देख लें। उसके बाद ये हम क्वेश्चन नंबर 18 टू 27 ये वाले सारे क्वेश्चंस हैं, इनको आप अच्छी तरह से देख लें। ये आपके डिस्प्ले पे आ रहे हैं गाइस। अब हम 27 से आगे 28 से लेकर 37 तक चलते हैं। ये वाले क्वेश्चंस हैं जो आपके डिस्प्ले पे आ रहे हैं, इनको आप अच्छे तरीके से देख लें, नोट डाउन कर लें, अच्छी तरह से प्रिपेयर कर लें। इनफैक्ट गाइस ये एक चेक भी है, आप इनको देख के अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपको कौन कौन से क्वेश्चंस आते हैं, कौन कौन से क्वेश्चंस आपको नहीं आते। मैं थोड़ा और जूम कर देता हूँ। देखें, अब हम बात कर रहे हैं 38 से 45 तक, तो ये देख लें 38 से 45 तक ये क्वेश्चंस हैं जो आपके डिस्प्ले पे आ रहे हैं। चेक दिस, ओके। अब 45 से ऑनवर्ड वाले क्वेश्चन मैं आपको दिखा दूँ। मैं फिर कह रहा हूँ कि मैं हाई रेजोल्यूशन पे रिकॉर्ड कर रहा हूँ। आपने इस वीडियो को देखने से पहले आपने सबसे पहले यूट्यूब की सेटिंग्स में जाके वीडियो क्वालिटी हाई कर लेनी है ताकि आपके डिस्प्ले पे ये क्वेश्चन जो हैं वो सही और क्लियरली नज़र आएँ। अदरवाइज़ आप कहेंगे जी रेजोल्यूशन अच्छी नहीं है, हमें नज़र नहीं आ रहा, बिकॉज मैं इसको एक अच्छे फ़ोन से और एक अच्छी रेजोल्यूशन पे रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो ये आपको अच्छी रेजोल्यूशन में ही देखनी है और अच्छी रेजोल्यूशन में आपको सही नज़र भी आएगी। ये सारे शॉर्ट क्वेश्चंस हैं गाइस। इससे आगे हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, सॉरी क्वेश्चन नंबर 59 से ऑनवर्ड। तो ये देखें, ये 59 से ऑनवर्ड क्वेश्चंस हैं, ये देख लें, ये सारे क्वेश्चंस आपके सामने, यू कैन व्यू दीज। अब हम चलते हैं लॉन्ग क्वेश्चंस की तरफ। नहीं, शॉर्ट क्वेश्चंस का जो तीसरा क्वेश्चन है उसके क्वेश्चंस ये हैं, ये आपके सामने हैं, आप इनको भी देख लें। Here are the questions. तो गाइस उसके बाद 90, 87, ये वाले सारे क्वेश्चंस ये देखें, ये आपके डिस्प्ले पे आ रहे हैं। इसी अगली स्क्रीन पे चलते हैं। Here are the questions. ये देखें जो क्वेश्चंस नाइन्टीज़ की रेंज में है वो क्वेश्चंस देख लें आप, ये आपके सामने आ गए। इसके बाद हम क्वेश्चन नंबर 107 से ऑनवर्ड चलते हैं। ये क्वेश्चन नंबर 107 से लेकर 124 तक, ये गाइस आपको वीडियो पॉज कर करके देखने पड़ेंगे, अदरवाइज़ ये इतनी तेज़ी से गुजर जाएंगे आप समझ ही नहीं आएगी। हाँ, अगर किसी के पास मेरा व्हाट्सएप नंबर है तो आप मुझसे ये मंगवा सकते हैं ऑन द व्हाट्सएप नंबर। तो गाइस ये अगली स्लाइड पे आ जाएं। अब ये क्वेश्चन नंबर 3 एंड हो रहा है, क्वेश्चन नंबर 4 ये आपके सामने है। ये क्वेश्चन नंबर 4 आपके सामने है गाइस, आप यहाँ से देख सकते हैं। और कदीर रफ़ीक साहब को आप थैंक्स भी बोल सकते हैं। मैं नहीं इनको जानता, लेकिन बहुत अच्छी बात है, इनके लिए दुआएं करें। मेरी तरफ से भी इनके लिए लाइफ की बेस्ट विशेज़ हैं, क्योंकि ये हेल्प आउट कर रहे हैं लोगों को। तो ये आप देख लें, ये क्वेश्चंस हैं। तो गाइस इससे आगे वाला ये स्लाइड आ गई, इसको आपने पॉज कर लेना है, पॉज करके आपने क्वेश्चंस को पढ़ लेना है। प्रिंट आउट करना चाहते हैं तो कर लें। ये आपके पास कुछ लॉन्ग क्वेश्चंस अब आ गए, इन लॉन्ग क्वेश्चंस को भी देख लें, आपको आइडिया हो जाएगा कि कौन से क्वेश्चंस आपको आते हैं और कौन से नहीं आते हैं। बाकी फर्स्ट ईयर वाले परेशान नहीं हों, आज मैं केमिस्ट्री के लॉन्ग क्वेश्चंस अपलोड करने जा रहा हूँ चैप्टर 3 के, और चैप्टर 3 से ऑनवर्ड आज से हमने चलना है, वो भी 2-3 घंटे तक मैं अपलोड कर दूँगा। So stay connected to this channel. आगे ये कुछ न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स हैं, इनको भी आप देख लें, इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स हैं, ये आपके सामने हैं, आपके डिस्प्ले पे हैं। अच्छी रेजोल्यूशन करके यूट्यूब से आप इसको देखें। ये न्यूमेरिकल सारे इन्हीं में से क्वेश्चन आने का चांस है बहुत ज़्यादा। ये टोटल 19 स्लाइड्स हैं मेरे पास।
जो आपके सामने हैं 19 की 19 स्लाइड्स। तो बेहतरीन गेस है, ये लास्ट स्लाइड है गाइस, इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। बाकी गाइस जो पहली दफ़ा देख रहे हैं सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें, ऑल नोटिफिकेशंस पे क्लिक करें, अपने फ्रेंड्स के अंदर इसका लिंक शेयर करें ताकि उनका भी फ़ायदा हो जाए और आपके पेपर के लिए बेस्ट विशेस। गाइस अपना ख्याल रखिएगा। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।